gujarati recipe patra खाने में जितना टेस्टी है, बनाने में उतना ही मुश्किल है। लेकिन आज मैं patra की ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे हर कोई बना सकता है, बहुत इजीली बना सकता है और फटाफट से भी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो patra बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए patra के पत्ते, मतलब कि इसे हिंदी में शायद अरबी के पत्ते बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने आठ से दस पत्ते ले लिए हैं, थोड़े छोटे भी हैं, थोड़े बड़े भी हैं। इन्हें अच्छे से वॉश करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इनके ऊपर बहुत सारी मिट्टी लगी होती है। तो मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है। चलिए अब इन्हें सुखा लेते हैं क्योंकि इन्हें सुखाना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैंने एक किचन टाल ले लिया है और दूसरे किचन टाल से इस तरह अच्छे से पोंछ लिया है। तो ये देखिए सारे पत्तों को मैंने बराबर से पोंछ लिया है। अब इन्हें रख देते हैं साइड में क्योंकि अभी ये थोड़े से गीले हैं, क्योंकि बारिश का मौसम है तो जल्दी से सूखेंगे नहीं, तो इन्हें रख देते हैं साइड में थोड़ी देर सूखने के लिए। तब तक हम एक बैटर रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए बेसन। तो मेरे घर में इस तरह डिब्बा भर के बेसन रहता है क्योंकि मैं आए दिन कुछ ना कुछ बनाती रहती हूँ। और ये बेसन मैंने घर पे ही ग्राइंड किया है, तो ये बारीक वाला बेसन है। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन चार से पाँच कप जितना बेसन ले लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर डाल देंगे नमक, हल्दी, मिर्च और धनिया ज़ीरा पाउडर। यहाँ पे धनिया ज़ीरा पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, मैंने तीन चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर लिया है, दो चम्मच तिल लिए हैं और दो चम्मच मैंने लिया है सौंफ का पाउडर। तो आप अपने हिसाब से मसाले कम ज़्यादा कर सकते हो। चलिए अब एक छोटी सी पतीली ले लेते हैं, उसमें डाल देते हैं पचास ग्राम जितनी इमली और पचास ग्राम जितना गुड़ और आधा कप ले लेंगे पानी। तो आपको जितना खट्टा मीठा पसंद है उतनी क्वांटिटी में आप गुड़ और इमली ले सकते हो। तो यहाँ पे गुड़ और इमली को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है और अब कट कर लेते हैं पत्ते को। तो इन पत्तों को कट कैसे करना है आप ध्यान से देखिएगा। तो पत्तों में बीच में जो नस होती है वो बहुत ही मोटी होती है, तो इसे निकालना थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह आप अगर नस को निकालोगे तो फटाफट निकल जाएगी और ज़्यादा आपका टाइम भी नहीं बिगड़ेगा। हम ये patra अलग टाइप से बना रहे हैं तो हमें ये पत्ते साबुत नहीं चाहिए, उसके टुकड़े होंगे तो भी चलेगा। तो इस तरह आप देख सकते हो कि मैंने दोनों नसों को, मतलब कि तीनों नसों को मैंने निकाल लिया है। यहाँ पे ये वाला पत्ता मुझे साइड में से थोड़ा सा ख़राब लग रहा था तो मैंने उसे निकाल लिया है। और इस तरह सारे पत्तों की नसें हमें निकाल लेनी है। तो आप देख सकते हो कि कितना ईजीली मैं इसे निकाल रही हूँ। तो आप भी अगर इस तरह से नसें निकालोगे तो फटाफट से निकल जाएगी, आपका टाइम भी बचेगा। और ये पत्ते में से जो नसें निकालने का सबसे मुश्किल काम है वो फटाफट से हो जाएगा, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो इस तरह मैंने सारे पत्तों की नसें निकाल ली हैं। तो फटाफट से ये सारे नसें निकल के रेडी हो गई हैं। यहाँ पे इमली और गुड़ भी अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो चलिए गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर लिया है और अब इन पत्तों को हमें कट कर लेना है। तो थोड़े से पत्ते हम लेंगे और इस तरह इसे रोल कर लेंगे।
और रोल करके ही इसे हमें कट कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरह इसे कट कर रही हूँ। इसे हमें थोड़ा सा पतला पतला कट करना है, तो रोल करना है और फिर कट कर लेना है। और ये जो रोल है उन्हें हमें खोल लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमें लंबी लंबी जो स्ट्राइप है उस तरह के पत्ते मिल रहे हैं। तो इस तरह सारे पत्तों को हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे पत्तों को मैंने कट कर लिया है और अब इन्हें हम खोल लेंगे। तो सारे पत्ते कट होके हमारे एकदम रेडी है। और अब हमें चाहिए खलबट्टा, क्योंकि इसके अंदर हम बनाएंगे अदरक मिर्च लहसुन की पेस्ट। तो यहाँ पे हमें लहसुन कितना लेना है, तो लहसुन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। यहाँ पे मैंने पाँच से छः कली जितना लहसुन लिया है और एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, उसे मैंने छील लिया है। और अब इसके अंदर डाल देंगे मिर्ची। तो मिर्ची हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, मैंने यहाँ पे एक ही मिर्ची डाली है क्योंकि ये जो बैटर हम बनाने वाले हैं बेसन वाला, उसके अंदर भी हमने लाल मिर्च डाली हुई है। तो थोड़ा सा नमक डाल के हमें इसे कूट लेना है। तो ये देखिए अदरक मिर्च लहसुन की पेस्ट हमारी एकदम रेडी है। अगर आप चाहो तो इसे ग्राइंडिंग जार में डाल के भी इसकी पेस्ट बना सकते हो। अब ले लेते हैं गुड़ और इमली को और इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं दो आइस क्यूब, क्योंकि ये अभी भी बहुत ही गर्म है। तो आइस क्यूब डालने से ये फटाफट से ठंडा हो जाता है। और अब एक छलनी की हेल्प से इसे हम छान लेंगे। इसका हमें पल्प चाहिए, तो इस तरह हमें इसे छान लेना है, तो हमें इजीली इसका पल्प मिल जाएगा। थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसे छान लिया है। ये जो पल्प है वो थोड़ा सा पतला होगा तो भी चलेगा, क्योंकि ये जो बैटर है उसके अंदर हम खूब सारा पानी डालेंगे। चलिए अब ये बेसन वाला जो मिक्सचर हमने रेडी किया था वो ले लेते हैं। उसके अंदर डाल देते हैं अदरक मिर्च लहसुन की पेस्ट, इमली का पल्प और ये जो अरबी के पत्ते हमने कट करके रखे हैं वो। तो सारे पत्ते हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़े थोड़े पत्ते डालेंगे और इस तरह इसे मिक्स करते जाएंगे। तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरह इसे हाथों से मिक्स कर रही हूँ, तो आप भी इसी तरह करें। अगर आप कोई स्पून या फिर कोई कंची लोगे तो इससे अच्छे से मिक्स नहीं होगा, क्योंकि अरबी के पत्ते जिस तरह हमने कट किए हैं उसे हमें हाथों से ही मिक्स करना पड़ेगा। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले मैंने जो अरबी के पत्ते डाले थे वो सारे बेसन से अच्छे से कोट हो चुके हैं। तो अब बाकी बचे पत्ते हम डाल देंगे। और अब मुझे लग रहा है कि बेसन थोड़ा सा कम पड़ेगा, क्योंकि अरबी के पत्ते ज़्यादा दिख रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कप जितना और बेसन ले लिया है। तो टोटल हमें यहाँ पे छः कप जितना बेसन चाहिए। तो यहाँ पे डिपेंड है कि आप पत्ते कितने ले रहे हो। अगर आपके पत्ते थोड़े से ज़्यादा हैं तो आप बेसन ज़्यादा लें। और इसमें एक हमें ध्यान रखना है कि बेसन थोड़ा सा ज़्यादा होगा तो चलेगा, लेकिन पत्ते ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो फिर से मैंने थोड़े से मसाले कर लिए हैं क्योंकि बेसन मैंने ऐड किया था। चलिए अब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब ले लेते हैं एक स्टीमर, उसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा पानी और स्टैंड मैंने रख दिया है और गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। स्टीमर को हमें गर्म करने के लिए रख देना है। और अभी जो बैटर है उसके अंदर डाल देंगे हम थोड़ा सा सोडा, मतलब कि जो खाने वाला सोडा आता है वो डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा सा हम नींबू निचोड़ देंगे और इस तरह चम्मच की हेल्प से इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। चलिए बैटर हमारा एकदम रेडी है पात्रे का। और अब यहाँ पे मैंने ले लिए हैं इस तरह के ग्लास। तो इस तरह के ग्लास I think सबके घर में होंगे। तो ये स्टील के ग्लास हैं और चारों ग्लास में मैंने थोड़ा थोड़ा तेल डाल दिया है और अब इसे इस तरह ब्रश से मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है।
तेल से ग्रीस करने से ये जो बैटर है वो ग्लास में चिपकेगा नहीं, एकदम इजीली निकल आएगा। और अब एक चम्मच की हेल्प से बैटर को हमें ग्लास के अंदर भर लेना है। तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरह इसे भर रही हूँ। यहाँ पे हमें ग्लास को पूरा फिल नहीं करना है, थोड़ा सा हमें ऊपर से खाली रखना है, क्योंकि इसके अंदर हमने सोडा डाला था तो सोडा की वजह से ये जो बैटर है वो थोड़ा फूलेगा और ऊपर आएगा। तो उसे ऊपर आने के लिए थोड़ी सी जगह चाहिए, तो इतनी जगह हम छोड़ देंगे और ग्लास को हम अच्छे से टैप कर लेंगे। तो अब चारों ग्लासों को रख देते हैं स्टीमर में स्टीम होने के लिए। इसे हमें तकरीबन 15 से 20 मिनट स्टीम करना है। तो इसे 15 से 20 मिनट स्टीम करने के लिए रख कर हम भूल जाएंगे। तो चलिए 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और अब देख लेते हैं कि हमारे ये जो patra है वो एकदम रेडी हो गए कि नहीं। तो इस तरह एक टूथपिक लेना है और इसे ग्लास के अंदर मतलब कि patra के अंदर डाल के देख लेना है। अगर टूथपिक एकदम क्लीन निकले तो समझ लेना है कि हमारा patra एकदम रेडी है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा चिपक रहा है टूथपिक में तो 5 से 6 मिनट इसे और हम स्टीम कर लेंगे। चलिए सारे patra को मैंने बाहर निकाल लिया है और एकदम ठंडा होने दिया है। ठंडा होने के बाद ही इसे हम अनमोल्ड करेंगे। अगर आप गर्मा गर्म ही निकालोगे तो अच्छे से patra हमारा निकलेगा नहीं। तो चाकू के हेल्प से इस तरह हमें साइड को छुड़ा लेना है और फिर हमें निकाल लेना है। तो ये देखिए, आप देख सकते हो कि इजीली हमारा patra निकल रहा है। लास्ट वाला जो ग्लास है वो एकदम ठंडा हो गया था तो डायरेक्ट ही मैंने निकाला तो डायरेक्ट ही निकल गया है। उसे मैंने चाकू से छुड़ाया भी नहीं है, फिर भी निकल गया है। चलिए अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि patra कितना इजीली कट हो रहा है और कट करते समय भी आपको पता चल रहा होगा कि कितना सॉफ्ट है। तो ये देखिए, आपको मैं एकदम पास से दिखाती हूँ, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो इस तरह सारे patra को हमें इवनली कट कर लेना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं, ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। चलिए अब patra में छोक लगा देते हैं, मतलब कि patra को हम बघार लेते हैं। तो patra को छोक लगाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए तेल। तो यहाँ पे मैंने 4 से 5 चम्मच जितना तेल लिया है। तेल गर्म होते ही उसमें डाल देंगे 1 चम्मच भर के राई और 2 चम्मच तिल और ढक्कन लगा देंगे ताकि तिल यहाँ वहाँ उड़े नहीं। और 4 से 5 हम ले लेंगे करी पत्ते और आधा चम्मच हम डाल देंगे हींग और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे patra. तो यहाँ पे मैंने सारा patra नहीं लिया है, मैंने आधा लिया है जितना बनाया था उसमें से। और अब इस तरह कढ़ाई को उछालते हुए, मतलब कि इस तरह हमें उसे मिक्स कर लेना है। हम तावेता की हेल्प से उसे मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि patra हमारा एकदम सॉफ्ट है तो टूटने का थोड़ा सा डर रहेगा। तो इस तरह हमें मिक्स कर लेना है उसे अच्छे से। बाद में मैंने तावेता से भी किया है, लेकिन थोड़ा सा हल्के हाथों से हमें करना है ताकि patra हमारा एकदम परफेक्ट रहे, टूटे ना। और लास्ट में धनिया पत्ती से इसे हम गार्निश कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा gujarati patra एकदम रेडी है। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है, टेस्ट में भी बहुत ही बेस्ट है और एकदम सॉफ्ट भी है। मैंने इसे पीनट पुदीना की चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहो तो इसे चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हो, चाय के साथ भी ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आपको आज की patra की easy recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।